Hello guys, welcome to Manan classes. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 7.4 एक्सरसाइज के बारे में, ठीक है। तो इसके इंट्रोडक्शन में देखिए क्या गिवन आपको, इनइक्वलिटी इन ए ट्राइंगल। सबसे पहले तो इसका मीनिंग समझिए कि इनइक्वलिटी होती क्या है। तो देखिए, यदि किसी इक्वेशन के अंदर less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, इन चारों साइन में से एक साइन आ जाए, उसी इक्वेशन को मैं क्या कह सकता हूँ, इन इक्वेशन या फिर इनइक्वलिटी कह सकते हैं अपन, ठीक है। तो ये तो हुआ इनइक्वलिटी का मीनिंग क्या हुआ। उसके बाद में ट्राइंगल के बारे में शो किया हुआ है, तो इसमें अपन Theorem 7.6, 7.4 इसी का कॉन्वर्ज है और 7.8 के बारे में डिस्कस करेंगे। स्टेटमेंट माइंड में रखना आपको। <coughs> सॉरी, Theorem 7.6 क्या है, if two side of triangle are unequal, दोनों ट्राइंगल दोनों क्या आपके अनइक्वल है, यानी ट्राइंगल की दो साइड अनइक्वल है। The angle of opposite to the larger side is larger, यानी आपको गिवन क्या है कि एक ट्राइंगल गिवन है, सपोज ये ट्राइंगल है, इसमें ये दो साइड ले ली अगले ने, ये अनइक्वल है साइड। अगले ने क्या बोला हुआ है देखिए यहाँ पे, the angle of opposite to larger side. अब A B C larger side कौन सी इनमें, यदि मैं इन दोनों की बात करूं तो ए सी बड़ा है किससे, ए बी से लिख सकता हूं। तो अगले ने क्या बोला है कि the larger side is larger, किसका, angle opposite to larger side. तो इस साइड के अपोजिट एंगल ये हो गया, तो इसके सामने जो एंगल होगा एंगल बी, वो बड़ा होगा, किससे बड़ा होगा, इसके सामने कौन सा, एंगल सी से। ये आपको प्रूव करना था, क्लियर बात। ये ध्यान में रखना कि जो एंगल होगा यानी बड़ा साइड होगी, उस बड़ी साइड के सामने जो भी एंगल होगा वो बड़ा होगा, छोटी साइड के सामने एंगल छोटा होगा। अब इसमें क्या है, इस ये जो है इसी का कॉन्वर्ज है। इसमें क्या बोल दिया कि the side opposite to larger angle is equal, यानी अगले ने ये बोल दिया कि ये वाला एंगल, एंगल बी बड़ा है किससे, एंगल सी से। तो इसके सामने जो भी साइड होगी, तो इसके सामने कौन सी साइड है, ए सी, ये बड़ी होगी, किससे बड़ी होगी, इसके सामने वाली साइड से, ए बी से। ये लीजिए, क्लियर बात, ये था। फिर अगले ने ये बोला है कि Theorem 7.8 के अंदर the sum of any two side of triangle is greater than the third side. मान लो ये तीन साइड है, अगले ने ये बोला है कि A B plus B C दो साइड का सम तीसरी साइड से क्या होगा, बड़ा होगा, होगा बड़ा, देख लीजिए। सपोज ये आपकी थ्री है, ये फोर है, और इसको आप थ्री पॉइंट या इसको आप ले लीजिए फोर और ये फाइव हो गया। खीनी दो साइड को ऐड कर लीजिए आप, उसका सम तीसरी से इक्वल आएगा। देखो इन दोनों का सम कितना, सेवन, इससे बड़ा हो गया, इन दोनों का सम इससे बड़ा हो जाएगा, इन दोनों का सम इससे बड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो ये थ्योरम का स्टेटमेंट आपको माइंड में रखना है। ठीक है, अब चलते हैं अपन इसके एक्सरसाइज 7.4 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। ठीक है ना, इससे पहले आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट्स करके बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फिर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अब वीडियो को पॉज करके आप नोट डाउन कर लेना। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या गिवन है आपको, show that in a right angle triangle the hypotenuse is the longest side. ठीक है ना, ये आपको दिया हुआ है। तो देखो सबसे पहले राइट एंगल ट्राइंगल है, तो राइट एंगल ट्राइंगल का मीनिंग क्या होता है कि एक एंगल इसमें क्या होगा, 90 होगा। सपोज ये क्या है, एक राइट एंगल ट्राइंगल का एक एंगल 90 है, तो इन बाकी दो एंगल का सम कितना हो गया, 90 हो जाएगा। ये तो आपको गिवन है। Hypotenuse is the longest side, ये आपको प्रूव करना है कि ये साइड इन दोनों से क्या है, लॉन्गेस्ट साइड है। तो ये दो कंडीशन आती है, मैं ये लिख सकता हूँ। अब देखिए प्रूव करते हैं इसको। प्रूफ के अंदर आपको एक राइट एंगल ट्राइंगल गिवन है, तो एंगल बी इक्वल टू कितना होगा, 90 होगा। अब मैं ये जानता हूँ कि ये 90 हो गया, तो इस ट्राइंगल की जो टोटल सम है वो कितना, 180। 180 में से ये एंगल तो माइनस हो जाएगा, तो 190 हो जाएगा। और इन दोनों का एंगल कितना होगा, angle A plus angle B, B नहीं सी, यानी इसका और इसका सम कितना, 90 डिग्री। बोलो क्लियर है बात। अब देखो इन दोनों का सम 90 है, ये तो अकेला 90 है, तो मैं लिख सकता हूं कि एंगल बी बड़ा है किससे, एंगल ए से। इस एंगल बी के सामने कौन सी साइड है, ए सी। ए सी बड़ी है, एंगल ए के सामने कौन सी साइड है, एंगल ए के सामने आपकी बी सी। ये आया कहां से, वो जरूर लिखना, बाई थ्योरम सेवन पॉइंट कौन सी थी, सेवन, कॉन्वर्स था, ठीक है ना, ये आ जाएगा। ये तो हो गया इससे। अब ये दूसरी कंडीशन और प्रूव करते हैं अपन, तो मैं लिख सकता हूँ एंगल बी बड़ा है किससे, एंगल सी से। क्यों बड़ा है, क्योंकि दोनों का सम 90 है तो अकेला 90 है, तो ये 88 आएगा तो भी तो बड़ा ही होगा ना ये 90 तो। तो देखो इस बी के सामने ए सी, एंगल सी के सामने कौन सी साइड है, ए बी।
ये लीजिए दोनों से, ये इक्वेशन आपकी फर्स्ट, ये second. From equation first and second से क्या लिख सकते हैं अपन कि hypotenuse, hypotenuse is the longest side, longest side of right angle triangle. Clear, ये था आपको प्रूव करना, ठीक है। तो ऐसे प्रूव करना है आपको। अब चलते हैं अपन इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या गिवन आपको। In given figure side A B and A C, A B and A C of triangle A B C are extend to point P and Q respectively. Also angle P B C, P B C less than Q C B, यानी ये वाला एंगल इससे क्या है, छोटा है। तब आपको प्रूव करना है कि ए सी बड़ी है किससे, ए बी से, यानी A C less greater than A B, ये आपको प्रूव करके रिप्रेजेंट करना है। तो देखिए एक बार थोड़ा सा अपन बेसिकली देखते हैं, ये वाला एंगल इससे बड़ा है, ये है कौन सा, पी बी सी, ये एंगल इससे क्या है, छोटा है। सपोज ये आपका, अ, हंड्रेड है तो एक सौ बीस हो जाएगा, बड़ा है ना। एक सौ ग्यारह हो, एक सौ एक होता यानी वन जीरो वन होता तब भी बड़ा होता। क्लियर बात। ये छोटा है तो ये वाला एंगल कितना आएगा, एट्टी डिग्री, और ये कितना आएगा, सिक्सटी। ये बात क्लियर हो गई होगी। तो अब देखिए समझ में आ गया होगा थोड़ा सा मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। ये लीनियर पेयर है और आपको ये गिवन है कि angle B P B C less than angle Q C B, ये कंडीशन गिवन है। तो ये एंगल छोटा है इससे तो ये बड़ा हो जाएगा इससे, जो छोटा था वो बड़ा है, वो जो छोटा है वो, जो बड़ा है वो छोटा हो जाएगा। तो इसका ये लीनियर पेयर एंगल कौन सा है, एंगल ए बी सी बड़ा हो जाएगा, किससे बड़ा होगा, एंगल ए सी बी से। देख लीजिए मैंने एग्जांपल देके बताया आपको कि ये छोटा एंगल है और ये लार्जर एंगल है, तो जो स्मॉल एंगल का जो लीनियर पेयर होगा वो कौन सा होगा, लार्जर होगा, और जो लार्जर एंगल का लीनियर पेयर होगा वो इससे छोटा होगा। ठीक है, तो ये लिख सकता हूँ। अब देखो ये जो एंगल है ये हो गया, इसके सामने वाली साइड कौन सी हो गई, देखो बड़ा है तो साइड भी क्या होगी, बड़ी होगी। तो लिख सकता हूं मैं, क्या लिखूं इसकी जगह, ए सी बड़ा है किससे, ए बी से।
किससे लिखा है मैंने, बाई Theorem 7.7, कॉन्वर्स से होगा, ठीक है। ये बस हो गया अपना सोल्व। अब चलते हैं इसके क्वेश्चन नंबर 3 पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 को, देखिए क्वेश्चन नंबर 3 में क्या है, गिवन फिगर आपको गिवन है, उस फिगर में angle B less than angle A, यानी ये वाला एंगल इससे क्या है, छोटा है। Angle C less than angle, यानी ये वाला एंगल इससे क्या है, छोटा है, ठीक है। तो देखिए आपको प्रूफ ये करना है कि एडी, एडी साइड इस बीसी से क्या है, छोटी है। तो अपन इसको स्टार्ट करते हैं। आपको गिवन है कि angle B less than angle A, तो इसके अपोजिट साइड कौन सी हो गई, एंगल ओ ए हो गया या ए ओ लिख दो। एंगल ए के कौन से है, बी ओ। कौन सी इक्वेशन हो गई, फर्स्ट। आया कहाँ से, Theorem 7.7 से। उसके बाद में दूसरी condition angle C less than angle D, तो इसके सामने, इस एंगल के सामने कौन सी side, O D less than, इसके सामने ये एंगल है, इसके सामने कौन सी साइड, ओ सी। कौन सी इक्वेशन हो गई, सेकंड। ये भी कहाँ से, Theorem 7.7 से। Adding equation first plus equation second, दोनों को ऐड कर दीजिए, ये यहाँ से ऐड करना है इन दोनों को। तो A O plus O D less than B O plus O C. देखो ए ओ प्लस ओ डी क्या हो जाएगा, A D less than B O plus O C क्या हो जाएगा, बी सी। ये लीजिए हेंस प्रूफ। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है कई बार, ठीक है। अब आप वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लेना। अपन चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ के अंदर A B and C D are the respectively the smallest and longest side of quadrilateral A B C. Quadrilateral का मीनिंग क्या होता है, चतुर्भुज ए बी सी डी, ये एक गिवन आपको, जिसमें आपको प्रूव करके ये रिप्रेजेंट करना है कि show that angle A greater than angle C, angle B greater than angle D, ये आपको प्रूव करके रिप्रेजेंट करना है। तो देखते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी थोड़ी सी आपको। कंस्ट्रक्शन के अंदर ज्वाइन, ज्वाइन ए सी, ये लीजिए ज्वाइन ऐसी क्लियर बात। अब प्रूव करते हैं। देखिए यदि मैं इनको ज्वाइन कर दूं तो ये वाला एंगल वन टू और ये थ्री और ये फोर, तो देखिए इन ट्राइंगल कौन सा ए बी सी, इन दोनों के अंदर ये वाली साइड सबसे स्मॉल है इस क्वाड्रिलेटरल में और ये वाली साइड सबसे बड़ी है इस क्वाड्रिलेटरल में, तो ये छोटी हो गई इससे, क्योंकि ये सबसे छोटी है इन चारों साइड में और ये सबसे बड़ी है। तो मैं लिख सकता हूँ कि A B less than B C, ये लिख सकता हूँ, या फिर आप ऐसे लिख दीजिए इसको B C greater than A B. अब इस बी सी के सामने कौन सा एंगल, एंगल वन बड़ा है किससे, एंगल इसके सामने कौन सा एंगल थ्री से। क्लियर। इक्वेशन फर्स्ट कौन सी थ्योरम, सेवन पॉइंट सेवन थ्योरम, ठीक है ना, लिख देता हूं मैं यहाँ पे सेवन पॉइंट सेवन नहीं भाई, Theorem सेवन पॉइंट सिक्स है, क्योंकि साइड है, साइड के सामने एंगल अपोजिट इक्वल आ रहा है। उसके बाद में इन ट्राइंगल ए डी या ए सी डी कर दो, ए सी डी, इसमें ये सबसे बड़ी है तो सी डी बड़ा है किससे, ए डी से, क्योंकि ये सबसे बड़ा है तो इससे तो ये छोटा हो गया ना। अब इसके सामने कौन सा एंगल, एंगल टू बड़ा हो गया किससे, एंगल फोर से। कौन सी इक्वेशन, सेकंड, इसका रीजन सेम आ जाएगा। अब देखिए equation first plus equation second को मैं ऐड कर दूं तो एंगल वन प्लस एंगल टू बड़ा होगा किससा, किससे, एंगल थ्री प्लस एंगल फोर से। एंगल वन प्लस क्या है आपका, एंगल ए है, बड़ा है किससे, थ्री प्लस फोर कौन सा एंगल है, एंगल सी। ये चीज़ आपको प्रूव करके रिप्रेजेंट करना था। अब सेकंड पार्ट देखिए इसका, सेकंड पार्ट के अंदर आपको ज्वाइन करवाना पड़ेगा दूसरी चीज़, इसको मैं हटा देता हूँ एक बार, देखना आप फिगर दूसरा बना लेना इसके लिए। एंड बी डी ये लीजिए, अब इस सेकंड को प्रूव करने के लिए सबसे पहले इन ट्राइंगल ए बी डी के अंदर देखिए ये एंगल फाइव और ये सिक्स, ये सेवन और ये एट, क्लियर बात। तो ये सबसे छोटी है और ये, ये इससे तो बड़ी है, तो मैं लिख सकता हूँ कि ए डी बड़ा है किससे, ए बी से। तो इस ए डी के सामने कौन सा एंगल, एंगल फाइव बड़ा हो जाएगा, इसके सामने कौन सा, सेवन से। कौन सी इक्वेशन, थर्ड। रीजन वही सेम थ्योरम कौन सी, सेवन पॉइंट सिक्स, क्लियर बात। उसके बाद में इन ट्राइंगल बी सी डी के अंदर देखो सी डी सबसे बड़ी है, सी डी बड़ा है किससे, बी सी से। तो इस सी डी के सामने कौन सा एंगल, एंगल सिक्स प्लस एंगल बड़ा हो जाएगा, किससे बड़ा होगा, एंगल एट से। इक्वेशन फोर, इसका रीजन क्या होगा, सेम सेवन पॉइंट सिक्स से। अब कुछ नहीं करना आपको, इक्वेशन थ्री को ऐड करना है इक्वेशन फोर के साथ में। तो देखिए एंगल फाइव प्लस एंगल सिक्स बड़ा होगा एंगल सेवन प्लस एंगल एट, ये दोनों साइड एक तरफ ऐड होगी और ये दोनों एक तरफ ऐड हो जाएगी। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, एंगल फाइव प्लस सिक्स की वैल्यू पूरा आ जाएगा ये angle B greater than angle seven, ये पूरा आ जाएगा एंगल डी। ये आपको प्रूव करके रिप्रेजेंट करना था। अब आप देख लीजिए इसको, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है। अब आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कर लेना। अपन चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ फिगर आपको गिवन है, पी आर बड़ा है किससे, पी क्यू से। तो P R greater than P Q, P R ये है इससे बड़ा है, ठीक है। उसके बाद में P S, P S bisector of angle this one, तो ये वाला एंगल इस एंगल के क्या हो जाएगा, इक्वल। प्रूफ दैट, प्रूफ करना है आपको P S R greater than P S Q, ये प्रूफ करना है। तो थोड़ा सा मैं इसको मार्किंग कर देता हूँ। देखिए ये वाला एंगल आपका वन और ये टू, ये थ्री और फोर और ये आपका फाइव और ये सिक्स, क्लियर बात। तो देखिए ये एंगल इक्वल है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, angle three equal to angle four लिख सकता हूँ मैं, और ये आपको प्रूव करना है। तो देखिए P S R angle two बड़ा है किससे, एंगल फाइव से। ये एक्चुअल के अंदर आपको प्रूव करना है, ऐसे कर लोगे तो थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए प्रूव करते हैं इसको।
देखिए ध्यान से, कंडीशन आपको ये गिवन है कि पी आर बड़ा है किससे, किससे बड़ा है, पी क्यू से। तो इसके सामने कौन सा एंगल है, इस पी आर के सामने यही तो है एंगल, एंगल वन बड़ा हो गया किससे, एंगल टू से। ये कौन सी इक्वेशन हो गई, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। आया कहाँ से, थ्योरम लिखना जरूर आप, बाई थ्योरम। साइड बड़ी है तो एंगल अपोजिट क्या हो रहा है, एंगल बड़ा हो रहा है, तो कौन से थ्योरम से, सेवन पॉइंट सिक्स से। अब देखिए इन ट्राइंगल पी एस क्यू के अंदर angle one plus three plus five कितना हो रहा है, वन एट्टी हो रहा है। क्लियर बात। तो ये मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक कर दी होगी, है ना। P S R, P S R ये सिक्स आपका और ये पी एस क्यू फाइव है, ठीक है। तो देखिए आपको फाइव चाहिए तो angle five equal to one eighty degree minus of angle one plus angle three. ये समझ में आ गया होगा आपको। आगे देखिए ये कौन सी इक्वेशन हो गई, इक्वेशन नंबर सेकंड से। उसके बाद में in triangle P S R में angle four angle six angle two equal to one eighty degree. ये आया कहाँ से, angle sum, angle sum property of a triangle, इससे और इसी का भी सेम रीजन ये आ जाएगा। अब यहाँ से एंगल सिक्स की वैल्यू चाहिए तो angle six equal to one eighty degree minus angle four plus angle two. ये कौन सी इक्वेशन, थर्ड। अब देखो आपको प्रूव करना है कि ये वाला एंगल इससे बड़ा है, तो देखो ये वन एटी और वन एटी सेम वैल्यू है, कांस्टेंट वैल्यू, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एंगल थ्री और एंगल फोर ये भी सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डिपेंड वैल्यू किस पे करेगा, एंगल वन और एंगल टू पे वैल्यू डिपेंड करेगी। क्लियर बात। अब देखो ये कंडीशन क्या बोल रहा है कि एंगल वन की वैल्यू क्या है, बड़ी है, एंगल वन की वैल्यू क्या है, बड़ी है। इस बड़ी वैल्यू को मैं ले लेता हूँ, देखिए कितना लूँ एक बार, सपोज मैं इसको ले लेता हूँ एट्टी, और ये छोटी है, इससे छोटी है, तो इसको मैं 50 ले लेता हूँ, क्लियर बात। और ये 60 है, इसको भी 60 ले लेता हूँ क्योंकि इक्वल है दोनों। तो देखो 140 को 180 से माइनस करोगे तो कितना 40 आएगा। 110 को 1 से इससे माइनस करोगे तो कितना आएगा, 70 डिग्री आएगा। कैसे आया ध्यान से देखना, ये तो सेम वैल्यू, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये वाली वैल्यू इक्वल है, 3 और 4 इक्वल है, ये वाली वैल्यू इससे बड़ी है तो इसको मैं बड़ी वैल्यू को माइनस कर रहा हूँ 180 में से, ठीक है ना। तो ये तो कांस्टेंट है, छोटी वैल्यू को माइनस करोगे तो बड़ी आएगी, बड़ी वैल्यू को माइनस करोगे तो छोटी आएगी। तो in from equation first, second and third से क्या ले सकता हूँ कि एंगल सिक्स, देखो ये 70 आ गया, 70 आ रहा है और इनका 40 आ रहा है, तो ये बड़ा हो गया, तो एंगल 6 बड़ा होगा एंगल 5 से। ये आपको प्रूव करना था, ठीक है। तो अब आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 में क्या है, show that all line segment drawn from a point, given point not on it, the perpendicular the line segment is shortage. यानी अगले ने क्या बोला हुआ है कि अपन को एक लाइन ड्रॉ करना है, इस लाइन पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ये लीजिए परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं अपन। परपेंडिकुलर मतलब ये 90 डिग्री हो गया। अब इस पॉइंट को मैंने फिक्स पॉइंट ले लेता हूँ एक, तो इस फिक्स पॉइंट से एक बहुत सारी लाइन को ड्रॉ करना है आपको। तो आप कितनी लाइन ड्रॉ कर दो, जैसे ये ए बी सी आ गई, तो अगले ने बोला है कि ये जो परपेंडिकुलर लाइन होगी वो शॉर्टर लाइन होगी, किससे होगी, perpendicular line segment is the shorter side given जो इस लाइन से है, हाइपोटेनियस से, ठीक है ना। जो ओ लाइन आप ड्रॉ कर रहे हो, यही तो कर रहे हैं अपन ड्रॉ, इनसे क्या होगी, छोटी होगी। होगी कैसे वो देखिए, देखो ये परपेंडिकुलर है तो एंगल पी ओ ए कितना हो गया, 90 हो गया। अब 90 हो गया तो इस एंगल का सम, इस एंगल का सम कितना हो जाएगा, 90। तो जाहिर सी बात है ये एंगल इससे तो छोटा ही हो गया, तो मैं लिख सकता हूँ एंगल ए तो कितना होगा, चलो इसको मत लिखो आप, इन ट्राइंगल ले लो, इन ट्राइंगल पी ओ ए के अंदर एंगल पी ओ ए बड़ा होगा एंगल ए से, इस एंगल से क्या होगा, ये 90 बड़ा होगा। क्यों, ये 90 हो गया तो इन दोनों का सम ही 90 हो गया, तो ये तो छोटा ही होगा ना इससे, तो अकेला लूँगा तो। अब इसके सामने वाली साइड कौन सी है, पी ए, और इसके सामने वाली साइड कौन सी है, एक के सामने वाली पी ओ। देखो ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था वो था, तो ये इससे छोटी हो गई, जो आप लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर रहे हो इनसे क्या हो गई, छोटी। चलो इनको मत लो, इनको ले लेता हूं मैं। अब इन ट्राइंगल पी ओ बी के अंदर ये परपेंडिकुलर तो राइट एंगल ट्राइंगल हो गया, तो एंगल ओ तो क्या हो गया, 90 हो गया। तो मैं लिख सकता हूँ एंगल पी ओ बी बड़ा है, ये 90 है तो इसका और इसका सम कितना, 90 के इक्वल आएगा। तो दोनों में से सम 90 है तो ये 90 से तो कम ही होगा, तो इससे तो ब-, छोटा ही हो गया बी। ये 90 है, ये छोटा है, तो मैंने शो कर दिया कि ये इससे बड़ा है। क्लियर बात। अब इसके सामने वाली साइड कौन सी है, कौन सी साइड है, पी बी बड़ी होगी, इसके सामने वाली साइड कौन सी है, पी ओ से। देख लो कैसे ही कर लो, बड़ा ही होगा। क्लियर बात। तो मैं लिख सकता हूं यहां पे कि the perpendicular line segment is shorter side than all, all drawn line segment, इनसे क्या होगी, छोटी होगी। ठीक है ना, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन नहीं है लेकिन आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए, आ जाए तो ये से आपको ड्रॉ करके रिप्रेजेंट करना था। ये आपकी एक्सरसाइज 7.4 कंप्लीट है। 7.4 एक्सरसाइज के साथ आपका चैप्टर भी कंप्लीट है। अब अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप वीडियो आपको अच्छा लगे तो कमेंट्स बॉक्स के अंदर आपको ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगे, और जितने भी 7 चैप्टर के सारे आपकी जो वीडियो अपलोड है उनके लिंक, जितने भी लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इससे पहले मैंने 9th class NCERT का 6 यूनिट के बारे में भी डिस्कस किया हुआ है, वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसकी प्लेलिस्ट का वीडियो एंड जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो इसी के साथ थैंक यू सो।